नमस्कार बहुत स्वागत है आप सभी का आज का भागय में मैं हूँ आपकी साथ भाफना शर्मा गोपाश्टमी की आप सबको धेरो शुब कामना है रफ्तार से बताओंगे आज के दिन का हाल साथी में बात होगी पंचांकी और संतान के स्वास को बहतरीन करने वाले खास मह उपाई की गोपाश्टमी के दिन गाय और बच्छे दोनों को सजाय जाता है साथी में घर की सम्रुधी के लिए उनकी पूजा की जाती है शो के अंत में आपको बताओंगी अगर घर की बच्चे बार-बार बिमार पढ़ते हैं तो आज क्या उपाई किया जा सकता है लेकि आठ बच कर तीन मिनिट तक रहेगा राहुकाल का समय रहेगा 9 बच कर 25 मिनट से लेकर के दस बच कर 48 मिनट तक साती में पूर्ध दिशा में यात्रा करने से आज बचेगा और अब रफतार से बात करेंगे आपकी दिन के हाल की सबसे पहले मेश राशी रुका हुआ धन आज मेश राशी वाले लोगों को वापस मिल सकता है जसे की धन संचे कर पाएंगे यानि की इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे आत्म विश्वास बढ़ेगा आज आपका मनोबल कारेक्षेतर में दिखाए देगा पारिवारिक सुख और संतोश रहेगा परिवार में किसी खुशी से दिन का अंत भेतरीन रहने वाला है और अगर बात करें व्यापार की तो प्रगती के योग हैं किसी तरह की कोई नई डील फाइनलाइस कर सकते हैं शुबरंग है हरा भागे आपका साथ देगा 87% तिल का दान आज जरूर कीजेगा प्रिशब राशी आपके लिए आज व्यापार बहतरीन रहने वाला है नए अफसर मिलेंगे काम को आगे बढ़ाने के लिए कारे के विस्तार की योजनाय बना सकते हैं और नए लोगों के संपर्क में आने से आपको ओपर्चुनिटीज मिलेंगे समाजिक या राजगिये ख्याती मिल सकती है आनि की मान सम्मान तो बढ़ेगा ही आपकी बातों का प्रभाव ही लोगों पर दिखाई देगा और अगर आप जुड़े हुए है पॉलिटिकल क्षेतर से तो ऐसी स्तिती में आपका वर्चस वो बढ़ेगा सेहत बहतरीन रहने वाली है खान पान का ध्यान रखीगा शुब रंग है मरून कालर भागे आपका साथ देगा 85 प्रतिशत शिव चालेसा का पाठ जरूर कीजिगा मानसिक तनाव से मुक्ति मिलेगी मिथुन राशी वाले लोगों को रुका हुआ धन वापस मिल सकता है अगर किसी को करजा दिया था तो वो वापस आ सकता है परवार में खुशी के अफसर आएंगे, खुशी का महौल रहेगा या किसी मांगलिक कारे की रूप रेखा बना सकते हैं संतान की प्रगती आपको खुशी दे सकती है नौकरी की बात करें तो आगे बढ़ने की मौके तो मिल ही रहे हैं साथी में आपकी बातों का प्रभाव आपके सीनियस पर आज दिखाए दे सकता है गुलाबी रंग का प्रयोग करना अज दिन में शुबता लाएगा 82 प्रतिशत भागे आपका साथ दे रहा है चावल का दान जरूर कीजेगा आपका चंद्रमा मजबूत होगा करक राशी चात्रों की पढ़ाई में रुची बढ़ेगी और इसका असर आपके रिजाल्स पर दिखाए देगा आवास समबंधी समस्याओं का समाधान मल सकता है अगर कहीं घर खरीदने के बार में सोच रहे थे तो उससे जुड़े हुए कोई अपसर आपको मिलेंगे व्यापार में कारे से बाहर जाना पड़ सकता है लेकन अगर यात्रा कर ही रहे हैं तो कोशिश कीजएगा अपनी सेहत का पूरी तरह से ध्यान रखें और आज सबसे जरूरी बात कि किसी भी अरनैतिक कारे से बचेगा क्योंकि इसका असर आपकी छवी खराब कर सकता है शुबरंग है नीला भागे प्रतिशत रहेगा 76% आज मा पार्वती और भगवान शिफ का गटबंदन पीले रंकी पुश्पों की मालस से जरूर कीजएगा ऐसा करने से दामपत्ते जीवन में मधूरता बढ़ेगी सिंग राशी सिंग राशी वाले लुगों के लिए पूर्व में किये गए कामों में आज सफलता तो मिलेगी लेकिन काम में विलंब से चिंता भी रहेगी रिष्टों में तनाव बढ़ सकता है इसलिए प्रयास कीजिएगा कि सामने वाले की भावनाओं का आप पूरी तरह से सम्मान करें व्यापारियों को सोच समझ कर किसी डील को फाइनल करना चाहिए खास तोर पर अगर कहीं पैसा लगाने के बारे में सोच रहे हैं एक बार जरूर सेकिंट वर दे दीजे शुबरंग है परपल कलर भागे आज आज आपका साथ देगा 56 प्रतिशत उपाई के लूप में मालक्षमी को खीर अर्पित की जगा ऐसा करने से व्यापार में व्रिद्धी के योग बनेंगे व्यापार में परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है आज आपको लेकिन कारे और व्यवसाय के क्षेत्र में बाधाओं से मन थोड़ा सा अशान्त रहेगा यात्रा समहल करके कीजेगा और खास तोर पर अपनी सेहत का ध्यान रखेगा रिष्टों में सहयोग आज दिन क रखेगा ऐसा करने से भागे सपोर्ट करेगा साथी में आपके अधूरे रुके हुए काम पूरे होंगे तुला राशी अपनी सोच के कारण आप सही निर्ने लेने में सक्षम रहेंगे और खास तोर पर आपके आसपास के लोग आपकी तारीफ कर सकते हैं आपका समर्थन क कर सकते हैं सामाजिक शेत्र बढ़ेगा सामाजिक दायरा बढ़ने की वजह से आज व्यापार व्यवसाय में भी आपके लिए गतिविधियां बहतरीन रहेंगी परिवार के सदस्यों से आज मदद मिल सकती है पारिवारिक महौल सुखद रहेगा आसमाली रंग का पड़ सकता है और कर्ज लेकर के किसी कारिक की रूप रेखा बना सकते हैं स्वार्थ और भोग की प्रवर्टी से दूर रहे नहीं तो मान सम्मान में हानी हो सकती है व्यार्थ के वादवादों से बचना जरूरी है नहीं तो इसका असर सीधा सीधा आपकी छवी को खराब क मिलेंगे नौकरी पेशा लोगों के लिए भी दिन अनुकूल है और रिष्टों में सहयोग आपके दिन को बहतर बनाएगा लाल रंका प्रयोग जरूर कीजेगा भागे आपका साथ दे रहा है 50 प्रतिशत उपाई के रूप में चंदन का तिलक लगा करके ही आपने दिन की शुरूआत की जगा ऐसा करने से मानसिक तनाव से बचेंगे धलू राशी पारिवारिक तनाव से मन परेशान रह सकता है इसलिए दिन की शुरूआत में ही हर कारे को व्यवस्थत कर लीजे व्यापार व्यवसाय आपके लिए मध्यम रहने वाला है मित्र लेकिन सहयोग कर स परेशानियों का मुकाबला करके भी आज लक्षे को प्राप्त कर पाएंगे जिसके कारण दिन की शुरूआत बहतरीन होगी और अधूरे पड़े हुए काम आपके पूरे हो सकते हैं चात्रों की बात करें तो दिन अनुकूल है जितनी आपने मेहनत की है उसके हिसाब से आ आप सेवन करने से बचेगा शुबरंग है स्यान कलर भागे आज आज आपका साथ देगा 68% गनेश जी को मोदक का भोग ज़रूर लगाएगा आपके रुके हुई काम बनेंगे कुमब राशेर परवार में सुख और तरख्यी का आअगमन हो सकता है जिसे की दिन की शुरुआत तो अच्छी होगी ही लेकिन अनत भी किसी खुश्खबरी के साथ हो सकता है संतां से कोई अच्छी खबर मिल सकती है और संतां से जुड़ी परेशानी का भी आपको निदान मिलेगा व्यवार को शल्ता से समस्या का समधान हो सकता है और आपका समाजिक दाइरा बढ़ेगा जो व्यापार में लाबगारी रहेगा शुबरंगे गुलाबी भागे आपका साथ देगा प्रतिशत भगवान शिफ को सफेद पुष परपित कीजएगा आपका चंद्रमा तो मस्बूत होगा ही लेकिन साथी साथ में भगवान शिफ के पंचाक्षरी मंत्र का जब करने से मांसिक तनाव भी खत्म होगा मीन राशिल विवाद आज खत्म होने से शांती और सुख बढ़ेगा व्यवसायक शेत्र में सफलता मिलने के विशेश योग नजर आ रहे हैं साथी में आयके नए साधन भी बनेंगे अनुकूल समाचार मिल सकता है और ये खुश खबरी आपके दिन को बहतरीन बना सकती है आर्थिक सती आज अच्छी रहने वाली है जिसकी पज़र से दिन का अंत पहतर होगा आपके लिए मौज मस्ती के कारिक्रों में भी आप संगलित हो सकते हैं मित्रों से मिलने का सहयोग बन सकता है शुबरंगे आपके लिए हरा भागय आपका साथ देगा 82 प्रतिशत लाल संध्याकाल के समय दीपक जलाकर भगवान श्रीक्रिष्न और गव माता की आर्थी जरूर करें साथी में बच्चे के हाथ से दूद का दान जरूर करवाएं ऐसा करने से बच्चे की स्वास्त में बेहतरी आपको दिखेगी ये तो था आज की दिन का खास महा उपाए इसी के साथ गोपा श्मी की एक बार फिर से आप सब को धेरो शुब काम ना है फिलहाल दीजे जाज़त लेकिन तमाम ख़बरों के लिए जुड़े रहे जीनियूस के साथ नमस्कार